हेलो दोस्तों, उत्कर्ष परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो कैसे हैं? तो चलिए दोस्तों, बात किया जाए, इन दिनों चर्चा हो रही है बिहार की कला संस्कृति को लेके, और पिछली श्रृंखला में अगर आपको याद होगा तो हमने आपको बिहार की चित्रकला मधुबनी से परिचित करवाया था। क्यों याद आ गया? तो आज दोस्तों बिहार चित्रकला पार्ट टू के अंतर्गत मधुबनी का तो मान लीजिए जलवा है पूरे बिहार के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान और पूरी दुनिया में। लेकिन दोस्तों बिहार में इसके अलावा और भी चित्रकलाएं हैं जिनको लेकर के आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। जैसे अगर देखा जाए तो मंजूषा चित्रकला का नाम आपने सुना होगा, जादू पाटिया चित्रकला, थंका चित्रकला, सांझी चित्रकला। तो ये चित्रकलाएं कौन-कौन सी हैं, आज हम लोग इन्हीं चित्रकलाओं पर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे मंजूषा चित्रकला पर। मंजूषा चित्रकला को अगर देखा जाए तो यह भी दोस्तों बिहार की प्राचीनतम चित्रकलाओं में इसका नाम दर्ज होता है और कहा जाता है कि ये जो चित्रकला है इसका विकास अंग प्रदेश में हुआ, यानी अंग क्षेत्र में इसका विकास हुआ। हालांकि वर्तमान में इसका संकेंद्रण अगर देखा जाए तो भागलपुर बनता है। इसका संकेंद्रण वर्तमान में क्या है, भागलपुर का क्षेत्र बनता है। इस चित्रकला की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि इसके निर्माण में भी देखेंगे तो प्राकृतिक रंगों का ही प्रयोग किया जाता है और प्राकृतिक रंगों में इसका निर्माण करने के लिए विशेष तौर से दोस्तों सनई की जो मूंज, जिसको सनई कहते हैं, कुछ लोग मूंज कहते हैं, तो उसका जो ब्रश होता है उसको लिया जाता है और उससे इसकी पेंटिंग करी जाती है, चित्रकारी करी जाती है। इसके भी दोस्तों जो पात्र होते हैं वो लोक गाथाओं से ही लिए जाते हैं और लोक गाथाओं में धार्मिक भी होता है, क्षेत्रीय भी होता है और ऐतिहासिक भी होता है, सभी का वर्णन किया जाता है। जब इसमें दोस्तों मानव पात्रों का चित्रण किया जाता है, चित्रकारी करी जाती है, तो कोशिश ये की जाती है कि जो ह्यूमन बॉडीज बने, यानी जो देवी देवता हों या मानवों का जब चित्र बनाया जाए तो उसका हम लोग इसमें बायां भाग इसमें लेते हैं। जैसे यहाँ पर एक पेंटिंग में आप देख पा रहे होंगे शिव पार्वती को दिखाया गया है, तो शिव पार्वती के इस चित्र में अगर आप देखेंगे तो इनका बायां फलक ही, यानी आप इनका बायां चेहरा, बायां भाग ही देखते हैं। ये मंजूषा चित्रकला की सबसे बड़ी खासियत होती है, ये इसकी सबसे बड़ी पहचान होती है कि इसमें क्या होगा, इसमें जो भी पात्र आएंगे, जो भी कैरेक्टर्स आएंगे, उनके बाएं भाग का ही चित्रण अक्सर आपके सामने किया जाता है, जो कि इसकी पहचान होती है। दोस्तों मंजूषा से कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स, तो भागलपुर के, बिहार के भागलपुर क्षेत्र में इसका प्रचलन होगा। एक पॉइंट तो यहां से रख लेंगे। अंग प्रदेश की चित्रकला के तौर पर इसे जाना जाता है। सनई की कूंच का प्रयोग किया जाता है इस पेंटिंग को बनाने के लिए। लोक कथाओं का दोस्तों इसमें वर्णन होता है और सामान्यतः ध्यान रखेंगे पात्रों का जो बायां चित्र होगा, यानी बाएं साइड का जो फलक होता है, इसी का प्रदर्शन इसमें किया जाता है।
इस चित्रकला से दोस्तों कुछ विशेष अगर देखेंगे तो श्रीमती चक्रवर्ती देवी, इसमें मंजूषा चित्रकला में दोस्तों महान चित्रकार के तौर पर इनकी पहचान है। इसके अलावा विक्रमशिला एक्सप्रेस अगर आपने देखा होगा तो विक्रमशिला एक्सप्रेस पर दोस्तों मंजूषा चित्रकला के द्वारा यानी मंजूषा चित्रकला की चित्रकारी उस पर करी गई है। तो ये मंजूषा चित्रकला बिहार के लिए दोस्तों बहुत ही खास है मंजूषा चित्रकला, और इसकी लोकप्रियता जन जन के बीच में है। और लोक कलाओं से संबंधित दोस्तों ये पेंटिंग अगर आप देखेंगे तो विविध अवसरों पर इसको किया जाता है, जो आपको बिहार के क्षेत्र में दिखाई देगा। इसके बाद आगे की ओर बढ़ेंगे तो बिहार में दोस्तों एक बहुत ही चर्चित चित्रकला है जिसको बोलते हैं जदोपाटिया चित्रकला। वास्तव में दोस्तों ध्यान रखिएगा, इसमें जो जादो शब्द यूज किया जाता है ये संथाल जनजातियों का प्रतीक होता है। संथाल जनजातियों, जैसे हम लोग कहते हैं चित्रकारी करो, तो संथाली भाषा में चित्रकारी करने को वो जादो कहते हैं। क्या बोलते हैं? जादो करना। जैसे आप अपने बच्चे को सिखाएंगे कि भाई चित्र बनाओ, क्या कर रहा है, पेंटिंग सिखा रहे हैं, तो ये क्या कहते हैं, ये जादो कहते हैं। ये इसी को क्या बोलते हैं, जादो बोलते हैं। और इसी जादो से ये जादो पाटिया चित्रकला बनी हुई है। बिहार में दोस्तों ये वंशानुगत है, यानी यह चित्रकला अगर देखेंगे तो ये क्या है, ये वंशानुगत है जो संथाल जनजातियों की पहचान होती है। तो संथाल जनजातियां दोस्तों इसके अंतर्गत लोक कलाओं से संबंधित जो पात्र हैं या उनके जीवन के गतिविधियों से जुड़े हुए जो भी कैरेक्टर्स होते हैं, जो भी पात्र निकल करके उनके सामने आते हैं, उनका वो इसमें चित्रण करते हैं। और अधिकतर दोस्तों इसमें अगर देखेंगे तो बड़े गाढ़े चटक रंगों का प्रयोग किया जाता है, यानी जदोपाटिया चित्रकला की जो सबसे बड़ी पहचान, इसमें गाढ़े चटक रंगों का प्रयोग किया जाता है। और ये चित्रकला सामान्यतः कागज़ पर या कपड़े के जो छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं उन पर इस चित्रकला को सजाया जाता है, जो कि जदोपाटिया की विशेषता होती है। तो संथाल समाज में इसका प्रचलन है, वंशानुगत व्यवसाय के तौर पर भी इनके द्वारा किया जाता है। सामान्यतः छोटे कागज या कपड़े का प्रयोग किया जाता है जब ये पेंटिंग बनाई जा रही होती है, जिसमें सामान्यतः इसमें एक आदर्श साइज भी लिया जाता है, पंद्रह गुणे बीस फुट के संबंध की पेंटिंग का प्रचलन इसमें ज़्यादा होता है, जो घरेलू सजावटी चित्रों में भी उसको रखा जा सके और उसका इंपॉर्टेंस बने। गाढ़े चटक रंगों का प्रयोग किया जाता है, इसमें लाल हो गया, हरा हो गया, काला हो गया, नीला हो गया, ये सब गाढ़े चटक रंगों का प्रयोग ये जदोपाटिया चित्रकला में दोस्तों किया जाता है, जो कि लोक कलाओं का, लोक गाथाओं का वर्णन करने के लिए ये चित्रकला जानी जाती है। तो बिहार में संथाल समाज, जहाँ जहाँ पर बिहार में संथाल जनजातियाँ हैं उनमें इसका प्रचलन है। हालांकि दोस्तों संथाल जनजातियों के अलावा अब ये बिहार की लोक कला संस्कृति में भी शुमार है, तो अन्य लोग भी इस चित्रकला को कर रहे हैं, इसको अपना रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों बिहार में एक चित्रकला है थंका चित्रकला। हालांकि दोस्तों ये जो थंका चित्रकला है इसके उत्पत्ति को लेकर थोड़ा सा रहस्य बनता है। ऐसा मान्यता है कि ये जो चित्रकला है मूल रूप से तिब्बत में विकसित हुई, यानी जो थंका चित्रकला है ये मूलतः क्या है, तिब्बत से विकसित हुई है, तिब्बत से विकसित हुई है और बुद्ध के जीवन से संबंधित घटनाओं का इसमें चित्रण किया जाता है। जैसे बुद्ध के जन्म की घटना हो जाए, बुद्ध के अवतरण की, माता के गर्भ में प्रवेश करने के, बुद्ध के नगर भ्रमण के, बुद्ध के गृह त्याग, बुद्ध के ज्ञान अर्जन करने के, बुद्ध के चमत्कारों से संबंधित, बुद्ध के महापरिनिर्वाण से संबंधित, तो बुद्ध के जीवन से संबंधित जो चित्रकारी होती है ये थंका चित्रकला के संबंध में होता है। ये इसकी एक विशेष पहचान होती है। तो मूलतः ये तिब्बत से निकली हुई मानी जाती है और तिब्बत से फिर उसके बाद दोस्तों विभिन्न क्षेत्रों में फैली। तो बौद्ध धर्म के लोगों का बिहार से गहरा नाता है, क्योंकि भाई बोध गया आप सब जान रहे हैं कि बुद्ध को ज्ञान यहीं से मिला था। तो ये चित्रकला वहीं से दोस्तों बिहार के क्षेत्रों में प्रवेश करी है और बुद्ध के जीवन की अनमोल चित्रों की प्रदर्शनी ये चित्रकारी करती है अपने अंदर। थंका, थंका चित्रकला का 109 दुर्लभ चित्र जो है ये पटना संग्रहालय के अंदर रखा है। कभी जब आप पटना संग्रहालय घूमने जाइएगा तो थंका चित्रकला के दुर्लभ 109 चित्र देखने को आपको मिलेंगे। और कई बार आपके एग्जाम में भी ये प्रश्न पूछा है कि भाई थंका चित्रकला से संबंधित दुर्लभ चित्रकला के जो चित्र पेंटिंग प्राप्त हुए थे कहां पर रखा है? पटना संग्रहालय, 109 की संख्या ध्यान रखना है। थंका चित्रकला का दोस्तों प्रचलन आज भी है तिब्बत के क्षेत्रों में। इसके अलावा इसका प्रसार तो अब देखेंगे तो तिब्बत धर्म यानी दलाई लामा अपने साथ हिमाचल प्रदेश के क्षेत्रों में भी लेकर के गए हैं, धर्मशाला में भी है और बिहार के क्षेत्रों में भी है। बिहार के क्षेत्रों में भी क्या रहता है, इसका प्रचलन रहता है। तो ये थंका चित्रकला यहाँ की दोस्तों क्या है, एक पहचान बनती है। इसके अलावा अगर देखेंगे तो बिहार में एक चित्रकला और है, इसको बोलते हैं सांझी चित्रकला। क्या बोलते हैं? सांझी चित्रकला। सांझी चित्रकला दोस्तों इन दिनों अगर देखेंगे तो ये व्यवसायिक स्तर पर इसमें बेहतरीन खूबसूरत पेंटिंग बनाई जा रही है। हालांकि सांझी चित्रकला को अगर देखेंगे तो इसका मूल संबंध उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र से होता है और इसके जो विषय हैं, इसके विषय भी देखेंगे तो ब्रज क्षेत्र, ब्रज मंडल के इर्द गिर्द ही घूमते रहते हैं। राधा कृष्ण, इसके अलावा ब्रज क्षेत्र में दोस्तों कृष्ण लीलाओं से संबंधित मनोहर झांकियों की प्रस्तुत चित्रों के माध्यम से इसमें करी जाती है। तो आपके एग्जाम में कई बार पूछा कि सांझी चित्रकला का संबंध है तो ब्रज क्षेत्र करिएगा, उत्तर प्रदेश वाला। और फैलाव के क्रम में ये बिहार में भी पहुंची और बिहार में तो इसको विशेष पहचान मिली है, बिहार में इसको विशेष लोकप्रियता मिली। इसको यहाँ पर अगर देखा जाए दोस्तों तो अल्पना या रंगोली या अरिपन आदि नामों से भी इस क्षेत्र में संबोधित किया जाता है। और विविध अवसरों पर अगर देखेंगे तो इसके माध्यम से लोग चित्रकारी भी करते हैं, रंगोली के रूप में या अल्पना के रूप में या अरिपन के रूप में। ये यहाँ से निकल करके आता है, जो कि सांझी चित्रकला की क्या होती है, सबसे बड़ी विशेषता बन जाती है। और ये चित्रकला दोस्तों वाकई में बिहार में आकर के ऐसा लगता है कि इसको एक नया जन्म मिला, नया जीवन मिला, और यहाँ पर ये और ज़्यादा परिपक्वता के साथ निकल करके उभर करके हम लोगों के सामने आती है। ये इसका रखना है ध्यान। तो ये दोस्तों बिहार के चित्रकला का पूरा का पूरा मामला, और मुझे पूर्ण विश्वास है कि बिहार के चित्रकला से संबंधित जो भी प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे सबको यहाँ से देखना है। तो चलिए रखिए अपना विशेष ख्याल, मिलते हैं अगली श्रृंखला में, तब तक के लिए जय हिंद।